Past tense, भूतकाल। वह कार्य जो भूत पिछले समय हो चुके हैं उन्हें भूतकाल से व्यक्त करते हैं। इन्हें पुनः वर्गों में बांटा गया है। पहला है सिंपल past tense, मतलब सामान्य भूतकाल। भूतकाल में पूरा होने वाला कार्य की ओर संकेत करने के लिए सामान्य भूतकाल का प्रयोग होता है। मतलब जो कार्य भूतकाल में पूरा होने वाला है उस कार्य की ओर संकेत करने के लिए सामान्य भूतकाल का प्रयोग होता है। कैसे पहचाना जाता है इसको? तो वाक्य के अंत में आया, आई, गए आदि शब्द आते हैं तब कहा जाता है कि सिंपल past tense है। उसके नियम क्या है? सब्जेक्ट प्लस वर्ब, वर्ब का सेकेंड फॉर्म प्लस ऑब्जेक्ट, कर्ता प्लस क्रिया, क्रिया का द्वितीय रूप प्लस कर्म। एग्जाम्पल, ही वेंट स्कूल, वह स्कूल गया। इट रेंड, वर्षा हुई। They ran in a race, वे एक दौड़ दौड़े। आई एट फूड, मैंने खाना खाया। इन सारे एग्जाम्पल्स में देखिए went, rain, ran, ate verb के सेकेंड फॉर्म है। पास्ट कंटिन्यूअस टेंस, निरंतर भूतकाल। भूतकाल में कुछ देर तक चल रहे कार्य को संकेत करने के लिए निरंतर भूतकाल का प्रयोग होता है। मतलब जो कार्य भूतकाल में शुरू हुआ है और अभी तक चल रहा है तो निरंतर भूतकाल या पास्ट कंटिन्यूअस टेंस का यूज़ होता है। इसे कैसे पहचाना जाता है? तो वाक्य के अंत में रहा था, रही थी या रहे थे आदि शब्द आते हैं। उसके नियम क्या हैं? Subject plus had plus verb का third form plus I N G plus object. Rule फिर से देखिए, subject plus had plus verb का third form plus I N G plus object. कर्ता प्लस वॉज वेयर प्लस क्रिया का प्रथम रूप प्लस आई एन जी प्लस कर्म। Note, he, she, it, I व एक वचन के साथ वॉज, यू, वी, दे व बहुवचन के साथ वेयर। मतलब ही, शी, इट, आई आता है तो एक वचन के साथ वॉज और यू, वी, दे व बहुवचन होता है तो वेयर यूज होता है। Ram was running, it was raining, they were sleeping, I was walking.
Past perfect tense पूर्ण भूतकाल। भूतकाल में समाप्त हो चुके कार्य को संकेत करने के लिए पूर्ण भूतकाल का प्रयोग होता है। इसे कैसे पहचाना जाता है? वाक्य के अंत में चुका था, चुकी थी, चुके थे आदि शब्द आते हैं। इसके नियम क्या है? Subject plus had plus verb का थर्ड फॉर्म प्लस ऑब्जेक्ट। कर्ता प्लस हैड प्लस क्रिया का तृतीय रूप प्लस कर्म। एग्जाम्पल देखिए, He had completed his work. वह अपना कार्य पूर्ण कर चुका था। You had taken your lunch. तुम अपना दोपहर का भोजन कर चुके थे। Students had played football. विद्यार्थी फुटबॉल खेल चुके थे। नेक्स्ट है पास्ट परफेक्ट कंटिन्यूअस टेंस, पूर्ण निरंतर भूतकाल। भूतकाल में कुछ समय पहले शुरू हुए एवं अभी भी चल रहे कार्य को संकेत करने के पूर्ण निरंतर भूतकाल का प्रयोग होता है। मतलब पास्ट परफेक्ट कंटिन्यूअस टेंस, पूर्ण निरंतर भूतकाल में भूतकाल में पहले से शुरू किए गए कार्य को अभी तक जो चल रहा है उसका जो संकेत देता है, ऐसे क्रिया का, ऐसे कार्य को निरंतर भूतकाल कहा जाता है। उसको कैसे पहचाना जाता है? वाक्य के अंत में से रहा था, से रही थी, से रहे थे आदि शब्द आते हैं। उसका नियम क्या है? Subject plus had been plus verb का third form plus ING plus object plus since या फॉर। नियम को फिर से देखते हैं। Subject plus had been plus verb का third form plus ING plus object plus since या फॉर। इसका एग्जाम्पल है I had been running since two o'clock. मैं दो बजे से दौड़ रहा था। You had been travelling since last night. तुम पिछली रात से यात्रा कर रहे थे। Rajiv had been sleeping for two hours. Rajiv दो घंटे से सो रहा था। ठीक है, आज हमने past tense में simple past tense, past continuous tense, past perfect tense और पास्ट परफेक्ट कंटिन्यूअस टेंस, यह चारों past tense के भाग देखे हैं। नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको फ्यूचर टेंस के बारे में बताऊंगी। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। Okay, thank you.